समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा के लिए अप्रैल में जो आपकी परीक्षा है, नया बैच प्रारंभ हो रहा है। आपको इस बैच की जानकारी दे देते हैं। इस ग्रुप, इस बैच में आपको चार ग्रुप्स मिलेंगे। पहला यह ग्रुप है आपके ऑब्जेक्टिव पोर्शन जीएस और जो हिंदी के जो भी पीडीएफ हैं, वीडियोस हैं, इस ग्रुप में मिलेंगे और टेस्ट के साथ जो आपकी पूरी तैयारी करवाएंगे। तो ये आपको बता दूं, कभी भी आप लोगों को दिक्कत होती है ग्रुप में चीज़ों को अगर देखने में, पीडीएफ वीडियोस को, हालांकि बहुत लिमिटेड है, बहुत व्यवस्थित तरीके से हमने दिए हुए हैं, आपको दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर कुछ लोगों को दिक्कत होती है तो ये जहाँ पर लिखा हुआ है सहायक समीक्षा अधिकारी जीएस हिंदी ऑब्जेक्टिव, तो यहीं पर आप ऐसे क्लिक करिए तो यहाँ नीचे आप देखेंगे तो मीडिया आएगा। मीडिया में आपको जो पिक्स हम शेयर करते हैं, पिक्स हालांकि हम शेयर करने पे ज़्यादा ध्यान नहीं हमारा रहता है, क्योंकि पिक्स डिस्टर्बेंस और बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आपको जाम वहाँ पे दिखता है, तो बहुत अव्यवस्थित सा लगता है, इसलिए पिक्स हम नहीं दे करके आपको पीडीएफ उपलब्ध करवाते हैं। और पीडीएफ आपको यहाँ पे टेस्ट के साथ कंप्लीट सिलेबस की जीएस और हिंदी की मिलेंगी। अभी नेट नहीं चल रहा है तो वो दिख नहीं रहा है। इसी तरह लिंक आपको यहाँ पे वीडियोस का लिंक, तो जो वीडियोस हैं आपकी जितनी भी ज़रूरी वीडियोस हैं यहाँ पे जीएस और हिंदी की मिल जाएंगी। और वाइज ओवर में जो भी हमने बातें कही आपको इंस्ट्रक्शंस दिए हैं वो मिल जाएंगे। यहाँ पे ईजिली आप सर्च करने के लिए बहुत ईजी पड़ता है आपको, ठीक है। तो इस तरीके से आप एक ग्रुप यह है आपका, ठीक है। इस कोर्स के अंतर्गत जो दूसरा ग्रुप है आपके मुख्य परीक्षा 2021 समीक्षा अधिकारी का, वो कन्वेंशनल हिंदी और एसे के जो टॉपिक्स हैं उनके पीडीएफ और स्टडी मटेरियल के लिए है। तो यहाँ आपको मुख्य परीक्षा से रिलेटेड जो स्टडी मटेरियल है, पीडीएफ है, वो सब आपको मिलेंगे, ठीक है। और जो आने वाले वीडियोज़ हैं कन्वेंशनल के वो इसी में आएंगे, ठीक। इसके अलावा दो ग्रुप, एक दोनों अभ्यास से रिलेटेड हैं, उनको दिखा देते हैं, जिसमें आपको डेली अभ्यास कार्य करना है। यहाँ पे तो पढ़ाई करनी ही करनी है, साथ साथ अभ्यास करना है। ये आपका क्विज ग्रुप है और जो आपका वोकेबलरी है, मुहावरे लोकोक्तियाँ हैं, प्रशासनिक शब्दावलियाँ हैं, उसके लिए डेली क्विज ये आपका होता है रात आठ बजे डेली क्विज आपका होता है। तो इसमें काफ़ी आपको लाभ मिलेगा। इस जो हमारा प्रोग्राम है इसका जो चौथा ग्रुप है वो सबसे महत्वपूर्ण है, वो यह ग्रुप है हमारा, वो अभ्यास का कन्वेंशनल हिंदी जो आपका जितना भी है पोर्शन ऐसे से लेकर के वो अभ्यास है, डेली अभ्यास कार्यक्रम होता है इसमें और आपको रिमार्क दिए जाते हैं इसमें। तो आपका इस तरह पीडीएफ जमा होता है और फिर आपको नेक्स्ट डे रिमार्क मिलते हैं। ये कार्यक्रम जैसा कि हम ग्रुप में इंस्ट्रक्शन देते रहते हैं उसी अनुसार चलता है।
और काफ़ी लोग पीछे रह गए थे, दो तीन चार दिन पहले भी कुछ लोग जुड़े हैं जिनको अभी हमने ग्रुप में शामिल नहीं किया है। कारण यह है कि अब हम नया ग्रुप बनाने जा रहे हैं, मतलब आप लोगों का नया बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं, ताकि आप वंचित न रह जाएं इन सब चीज़ों से, चूँकि कुछ दिन ये अभ्यास काफ़ी दिन से चल रहा है और आप शुरू से इस कार्यक्रम का लाभ ले सकें, इसके लिए ये नया बैच स्टार्ट हो रहा है। तो आप लोग यदि इच्छुक हैं तो ये व्हाट्सअप नंबर है nine four five three double seven five zero three nine पर संपर्क करके आप संपूर्ण इस कार्यक्रम से, जो मुख्य परीक्षा RO/ARO का है, जुड़ करके लाभ ले सकते हैं हमारे कार्यक्रम का। और एक बार पुनः ऐतिहासिक उपलब्धि की तरफ जो हमारा ग्रुप बढ़ रहा है, जिस तरह 2017 का परिणाम रहा उससे भी बढ़िया परिणाम ये हमारा ग्रुप देगा इस बार, ये पूरा विश्वास है। आप लोगों की कॉपी देखकर ही मुझे ये लग रहा है। और कहते हैं ना कि एक कहावत है कि पूत के पाँव पालने में ही समझ में आ जाते हैं, तो ये हमको दिख गया है कि एक बड़ा रिजल्ट आने वाला है इस बार हमारे ग्रुप से। और आप लोग भी जो थोड़ी बहुत कमियां आपकी रह जाती हैं, जिसकी वजह से कुछ अंकों के कारण, क्योंकि देखिए मुख्य परीक्षा में बहुत छोटे-छोटे अंकों से, बहुत छोटी-छोटी गलतियां करके आप लोग बाहर हो जाते हैं। उन छोटी-छोटी गलतियों को न करें, उनके लिए अभ्यस्त हो जाएं, जिससे आपका सिलेक्शन श्योर हो जाए। जो दो तीन चार नंबर से रह जाता है वो न होने पाए। तो उन गलतियों को समझना, शुद्ध लिखना, ठीक है, शुद्ध पढ़ना, अच्छे से पढ़ना, क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है, क्या प्रारूप होना चाहिए, वास्तविक प्रारूप। मार्केट में बहुत सारी किताबें हैं जो कहीं ना कहीं भ्रामक हैं, भ्रामक जानकारी देती हैं, स्पष्ट नहीं है। तो आयोग क्या अपनाता है उस अनुसार लिखना, ये सारी चीज़ें, और ऐसे किस तरीके से बेहतर आप लिख सकें जिसमें अच्छा नंबर आए, तो ये सभी चीज़ों पे ध्यान लेंगे तो कन्वेंशनल में अच्छा अंक आएगा। जीएस और हिंदी चूँकि प्रीलिम्स देकर आप लोग आ रहे हैं तो कंपटीशन तगड़ा रहे रहेगा उसमें भी, तो उसकी भी तैयारी आपको कम समय में ज़्यादा, कम श्रम में ज़्यादा, ये आपको यहाँ पर मिल रहा है। और आप, आपका काम है उसको रिवाइज़ करना, या जो भी कहीं से भी आपने पढ़ा था उसको रिवाइज़ करना। जितना बार रिवाइज़ करेंगे, करंट अफेयर्स तैयार करके जाएंगे तो सफलता ज़रूर मिलेगी। ठीक है, तो अगर इच्छुक हैं तो व्हाट्सएप पे जुड़ करके, जो लोग नए लोग हैं उनके लिए अभ्यास के लिए नया ग्रुप बना दिया जाएगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।